तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है FANTASY CRIC FAN के एक और नए वीडियो पर। इस वीडियो में कवर कर रहे हैं जो fan code E C S T ten Sweden का एक और मैचेस खेले जाएंगे, जो कि ग्रैंडली के लिए काफ़ी बेहतरीन मैचेस खेले जाएंगे। अदरवाइज ये मुकाबला खेले जाएगा B O T versus P F के बीच में। और हम लोग यहाँ पे बात करेंगे प्लेयर बाय एनालिसिस की एंड एक प्लेयर के बारे में पूरा डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। साथ ही बात करेंगे batting order, possible playing eleven and एक प्लेयर के बारे में पूरा एंड ऑफ एनालिसिस करेंगे। तो आप सब लोग वीडियो के एंड तक देखिएगा ज़रूर। और गाइस सबसे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि गाइस इससे रिलेटेड अगर हम किसी भी दूसरी वीडियो को जब भी गाइस अपलोड करेंगे उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचेगी। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो गाइस चलते हैं प्लेयर बाय एनालिसिस कर लेते हैं। और दोस्तों सबसे पहले तो आप सब देख रहे हो हमारे TELEGRAM CHANNEL को, अदरवाइज़ आप सबको यहाँ पर जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। क्यों इंपॉर्टेंट रहेगा, लाइन के बाद अगर टीम में गाइस कुछ भी अपडेट होता है उसकी अपडेट आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पे कर दी जाते हैं, जहाँ पे ऑलरेडी हमारे 2.9 के सब्सक्राइबर जुड़कर बहुत अच्छे विनिंग कर रहे हैं। और दोस्तों कल के ई सी एस टी टेन के जितने भी मैचेस किए कवर किए थे लगभग सब लोग अल्ट्रा क्लीनशिप किए। तो गाइस आशा करते हैं इस मैच में लोग बहुत अच्छे विनिंग करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको जुड़ने की फ़ायदा देखो, यहाँ पर गाइस आपको cricket, football, N B A, basketball, all sports team available है बिल्कुल फ्री में। गाइस एक विनिंग टीम अपडेट की जा रही है, तो कहीं ना कहीं आप सबको यहाँ पर जुड़ना जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो गाइस जुड़ना कैसे वो देखो, सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको अपने टेलीग्राम पे जाके सर्च कर लेना है at rate FANTASY CRIC FAN, same आपको यही सर्च कर लेना है। या फिर गाइस जो वीडियो देख रहे हो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करो, नीचे आपको हम लिंक दे दिए हैं। जैसे ही आप हमारे लिंक पर क्लिक करोगे सेम लोगो वाला TELEGRAM CHANNEL देखने को मिलेगा। तो आप सब लोग आ, हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो गाइस अब हम चलते हैं प्लेयर बाय एनालिसिस कर लेते हैं। तो गाइस ये मुकाबला खेला जाएगा B O T versus P F के बीच में। अभी तक ये नौवां मैचेस खेले जाएंगे E C S T ten Sweden का। ये मुकाबला आपको साढ़े बारह बजे करीब में देखने को मिलेगा। गाइस अगर आप लाइव देखना चाहते हो आपको फैन कोड पर दिखाया जाएगा। अदरवाइज़ बात करते हैं यहाँ पर एवरेज स्कोर की, तो गाइस यहाँ पर रन बनते हुए नजर आएंगे साठ से पचहत्तर के बीच में। अदरवाइज वेदर वेदर काफ़ी अच्छा रहेगा। अदरवाइज अब बी ओ टी के टीम अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेले हुए हैं, दो मुकाबले वन किए थे, एक मैचेस लॉस किए थे। पी एफ की टीम रिसेंट चार मैचेस की परफॉर्मेंस देखे तो अभी चार तक अभी तक इन्होंने चार मैचेस को वन करके आ रही है। पी एफ की टीम अभी तक रिसेंट एक भी मैचेस नहीं हारे हैं। तो पी एफ की टीम आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम नजर आएगी। तो गाइस अभी तक हमारी बात करें तो अपने अपने TELEGRAM CHANNEL को नहीं ज्वाइन किया है तो at rate FANTASY CRIC FAN search करके आप सब लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर पी एफ के प्लेयर स्टार्ट्स। तो आप सब लोग यहाँ पर थोड़ी ध्यान से सुनिएगा। तो गाइस आपको पी एफ की ओर से फरहान चौधरी नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट चार मैचेस खेले हुए हैं। पहले मुकाबले दो का स्कोर, उसके बाद गाइस उन्नीस का, पैंतीस और सोलह का स्कोर किए गए। एक एवरेज प्लेयर रहेंगे। रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो कुछ खास बेहतर तो किए नहीं, पर पी एफ की ओर से ओपनर बैट्समैन है, तो गाइस आपके लिए टी टेन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो स्मॉली के टीम है, आप सब लोग ट्राई कीजिएगा। जी एल ट्राई कर रहे हो तो वहाँ पर आप इन्हें कैप्टन ट्राई करके चलिएगा, जो कि मस्ट आप पिक रहेंगे।
उसके बाद आपको यहाँ पर इमाम दीन नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस परफॉर्मेंस देकर तो गाइस तीनों इनका मैचेस काफ़ी घटिया गया था। तो कहने का मतलब ये कि अगर आप ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन ट्राई कर सकते हो तो गाइस अगर चलेंगे तो आपको वन साइडेड विन करवाएंगे। ये सी एस टी टेन के मैचेस हैं, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। तो गाइस अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में एक टीम में कैप्टन ट्राई कीजिएगा, बाकी अगर अगर आप टीम में इनको ट्राई करना चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर खलील नजर आएंगे, जो कि इस मैच के लिए बेहद इंपॉर्टेंट प्लेयर, जो कि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देंगे। अदरवाइज पहले मुकाबले में बारह पर जीरो विकेट, जहाँ पे दो ओवर बॉलिंग किए थे। उसके बाद इकतीस पर इन्होंने जीरो विकेट एक ओवर के बॉलिंग किए थे। दूसरी मैचेस में बैटिंग नहीं किए थे, अदरवाइज दो विकेट्स निकाले गए थे। लास्ट मैचेस भी इन्होंने एक विकेट। स्मॉली के टीम के लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, अदरवाइज हम स्मॉली की टीम में एज अ प्लेयर ट्राई कर चलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर समीर अली खान नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट चार मैचेस खेले जा चुके हैं। अदरवाइज पहले मुकाबले में तीस पर एक जीरो विकेट, अदरवाइज एक ओवर बॉलिंग किए थे। दूसरे मैचेस में पाँच का स्कोर करके जीरो विकेट, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग। उसके बाद गेस बात करें तो इकतीस पर एक विकेट। एक अच्छे खासे प्लेयर रहेंगे स्मॉली के टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, और आप सब लोग स्मॉली के टीम में इनको ट्राई कीजिएगा। चाहो तो अपने स्मॉली के टीम में कैप्टन भी आप ट्राई करके चल सकते हो, जो कि पीएफ की ओर से काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर मोहम्मद अली नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट दो matches otherwise wicket keeping section से नजर आएंगे। और गाइस पहले मुकाबले बत्तीस का स्कोर, उसके बाद गाइस एक रन का स्कोर कुछ खास बेहतर किए नहीं, तो चाहो तो अपने स्मॉली के टीम में इनको ड्रॉप करके भी जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर डब्ल्यू ऐसा नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट दो मैचेस खेले हुए हैं। पहले मुकाबले चार का स्कोर, दूसरी मैचेस में छः का स्कोर, अदरवाइज ग्रैंडली के लिए काफ़ी अच्छे प्लेयर रहेंगे। स्मॉली के टीम में हम ड्रॉप करके चलेंगे। उसके बाद अगर बात करें तो आपको उस उस्मा चौधरी नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेले हुए हैं। पहले मुकाबले ग्यारह का स्कोर, उसके बाद गए तीन का। लास्ट मैचेस इन्होंने सत्रह का स्कोर किया था। हालांकि इस ग्रैंडली के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे स्मॉली के टीम में हम इनको ड्रॉप करके चलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अब्दुल खलील नजर आएंगे, जो कि रिसेंट अभी तक चार मैचेस खेले जा चुके हैं। पहले मुकाबले जीरो विकेट, उसके बाद गए जीरो विकेट, उसके बाद गए जीरो विकेट। लास्ट मैचेस इन्होंने दो विकेट्स निकाले गए थे दो ओवर के बॉलिंग करके। तो ग्रैंडली के टीम में ट्राई कीजिएगा, अदरवाइज स्मॉली के टीम में हम ड्रॉप करेंगे। रिसेंट तीन मैचेस फ्लॉप, अदरवाइज अगर आप चाहो तो रिस्क लेना तो आप सब इनको ट्राई करके चलिएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर सरी साजी नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट दो मैचेस खेले जा चुके हैं। पहले मुकाबले एक विकेट, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग, दूसरी मैचेस में दस पर जीरो विकेट, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग खेलेंगे तो आप इन्हें ग्रैंडली की टीम में ट्राई कीजिएगा, वरना हम ड्रॉप करके जाएंगे, जो कि ये काफ़ी रिस्की रहेंगे। ग्रैंडली के टीम में ट्राई कीजिएगा। कमरन जाई कुछ खास बेहतर किए नहीं है, बैटिंग से तो कुछ नहीं इनका रिकॉर्ड है। अदरवाइज आपको बॉलिंग से एक ओवर बॉलिंग किए थे जहाँ पर विकेट्स नहीं मिले थे। बिलाल मोहम्मद इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे और आप सब लोग इनको स्मॉली के टीम में ट्राई कीजिएगा। और उसके बाद इनके रिसेंट मैचेस देखें तो दो विकेट्स, एक विकेट्स, एक विकेट आपको फुल दो ओवर के बॉलिंग कर रहे हैं। तो बिलाल इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे और आप सब लोग इनको ट्राई करके चलेगा। जमाल की बात करें तो अभी तक रिसेंट चार मैचेस की परफॉर्मेंस, तो इन्होंने चारों मैचेस में एक एवरेज पॉइंट ही देख रहे हैं। तो गाइस अगर आप चाहो तो इनको भी स्मॉली के टीम में ट्राई करके चल सकते हो। रीज़न देखिएगा, इन्होंने पहले मैचेस में एक विकेट, उसके बाद गाइस बीस पर जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट। अगर आप चाहो तो ड्रॉ भी कर सकते हो। रीज़न इनकी एक ओवर कभी कभार बॉलिंग किया तो गाइस बॉलिंग करेंगे नहीं भी करेंगे। जबीर इस्लाम इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, अदरवाइज पहले मुकाबले दो विकेट, उसके बाद गए जीरो विकेट, लास्ट मैचेस इन्होंने चार विकेट्स निकाले हुए। तो गैस कहीं ना कहीं जबीर इस्लाम काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉली के लिए और आप सब लोग इनको ट्राई करके चलिएगा। बाकी सारे जो भी टीम में चेंजेस होंगे इसकी अपडेट हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिलेगी, जहाँ पे ऑलरेडी थ्री के सब्सक्राइबर्स बेहतरीन विनिंग कर रहे हैं, तो आप सब लोग वहाँ पर एक्टिव रहेगा। अब बात करते हैं यहाँ पर बीओटी के प्लेयर स्टार्ट, तो आप सब लोग यहाँ पर थोड़ी ध्यान से सुनिएगा। तो आपको सबसे पहले जिसान मोहम्मद नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेले जा चुके हैं। पहले मुकाबले छब्बीस पर एक विकेट, उसके बाद गए तेरह का स्कोर। लास्ट मैचेस इन्होंने एक पर एक विकेट, जहां पे दो ओवर के बॉलिंग, अदरवाइज बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। स्मॉली के टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और आप सब लोग स्मॉली को या फिर ग्रैंड लीग ट्राई करके चल सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन ट्राई कीजिए, चाहो तो अपने स्मॉली के टीम में भी कैप्टन ट्राई करके जा सकते हो, जो कि इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले। उसके बाद तो गाइस उसके बाद आपको यहाँ पर गुरपाल रंधावा नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट इनकी दो मैचेस खेले जा चुके हैं। अदरवाइज पहले मुकाबले जीरो पर तीन विकेट दो ओवर के बॉलिंग किए थे। दूसरे मैचेस में इन्होंने दो ओवर बॉलिंग करके दो विकेट्स निकाले गए थे। अदरवाइज बैटिंग से तो कुछ खास बेहतर किए नहीं, आपको अच्छे खासे विकेट्स निकाले हुए थे। स्मॉली की टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और आप सब लोग इनको स्मॉली की टीम में ट्राई करके जरूर से चलेगा। साई ख्वाजा, जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेले जा चुके हैं, पहले मुकाबले जीरो का स्कोर, दूसरे मैचेस में बाईस का स्कोर, लास्ट मैचेस सात का, कुछ खास बेहतर किए नहीं है। अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, हालांकि हम इस मैच में इनको ड्रॉप करेंगे। ताहिर की बात करें तो अभी तक रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस, तो तीन मैचेस में इन्होंने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था। पहले मुकाबले ग्यारह पर दो विकेट, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग। दूसरी मैचेस में इन्होंने तेईस पर एक विकेट, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग किए थे और लास्ट मैचेस इन्होंने अड़तीस पर दो विकेट। अदरवाइज स्मॉली के टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट। जीएल ट्राई करो तो दो से तीन टीम में कैप्टन ट्राई कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अहमद जुल्फ़िकार नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट एक मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो तिरालीस का स्कोर, उसके बाद के मैचेस नहीं खेले थे, तो खेलेंगे तो आप इन्हें ट्राई कीजिएगा, सिर्फ आपको बैटिंग से रन बना कर देंगे, अदरवाइज बॉलिंग करते नहीं है। मोहम्मद इशफाक की बात करूँ तो अभी तक रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस और तीनों मैचेस में कुछ खास बेहतर किए नहीं, पाँच और एक और छः का स्कोर किए हैं, तो आप इन्हें ग्रैंड लीग के टीम में ट्राई कीजिएगा। वसीफ मोहम्मद अभी तक रिसेंट एक मैचेस पाँच का स्कोर किया था, गाइस हम इन्हें ग्रैंड लीग के टीम में ट्राई करेंगे। स्मॉली के टीम में ड्रॉप करके चलेंगे, अदरवाइज आप सबको जो मेरे एक विनिंग टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दिए जाएंगे, तो आप सब लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL पर एक्टिव रहिएगा। उसके बाद अली हसन नजर आएंगे, जो कि अभी तक रिसेंट दो मैचेस खेले हुए हैं। पहले मुकाबले ग्यारह का स्कोर, लास्ट मैचेस इन्होंने एक का स्कोर किया था। हालांकि अगर आप चाहो तो इन्हें ग्रैंड लीग के टीम में ट्राई कीजिए। क्यूरेसी इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। रीज़न देखिएगा, अभी तक तीन मैचेस खेले जा चुके हैं। पहले मुकाबले एक विकेट, उसके बाद गाइस एक विकेट, हर एक मुकाबले इन्होंने एक विकेट निकाला था। हालांकि दो ओवर के बॉलिंग करे तो गाइस एक बेस्ट चॉइस रहेंगे। रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस इनकी काफ़ी बेहतरीन ही रही है, तो स्मॉली के टीम में हम ट्राई करके चलेंगे। जीएल ट्राई कर रहे हो तो वहाँ पर इन्हें कैप्टन ट्राई कीजिएगा। स्मॉली के टीम में अगर आप चाहो तो एज अ प्लेयर ट्राई कर चल सकते हो। फजल मुश्ताक, जो कि इस मैच के लिए बेहद इंपॉर्टेंट, अदरवाइज दो तीन प्लेयर आपको ऐसे भी नजर आएंगे जो कि कुछ नहीं कर रहे हैं, अदरवाइज रिसेंट मैचेस नहीं तो बैटिंग किए हैं नहीं तो बॉलिंग किए हैं, तो लेने से कोई फ़ायदा होगा भी नहीं, अदरवाइज आप सब लोग ड्रॉप कीजिएगा। तो फजल मुश्ताक एक बेस्ट चॉइस रहेंगे। इन्होंने पहले मैचेस दो विकेट, उसके बाद रिसेंट दो मैचेस फ्लॉप, तो एक रिस्की रहेंगे, पर गाइस काफ़ी बढ़िया ऑप्शंस भी हो सकते हैं। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो आप सब ट्राई कीजिएगा। और जो मेरे टीम में चेंजेस होते हैं इसकी अपडेट आपको TELEGRAM CHANNEL पर मिलेगी। At rate FANTASY CRIC FAN search करके आप सब लोग एक्टिव रहिएगा। तो गाइस अब हम चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम देख लेते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे जो कि इस मोली की टीम के लिए एक ठीक ठाक ऑप्शन रहने वाले। अदरवाइज यहाँ पर मोहम्मद अली खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, वरना उस्मान चौधरी इस मैच के लिए, उस्मान चौधरी इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और आप सब लोग इस मौली की टीम में इनको ट्राई करके चलेगा। अदरवाइज बैटिंग सेक्शन से बात करें तो एफ चौधरी को हम इस मैच में ट्राई करें जो कि इस मैच के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अदरवाइज टीम में चेंजेस करना चाहते हो अपने मुताबिक, स्टैट्स के मुताबिक, तो आप सब चेंजेस कर लीजिएगा। हालांकि इस मेरी जो फाइनल टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट करेंगे। खलील और रांधवा को इस मैच में ले जा रहे हैं जो कि इस मैच में खेलेंगे तो शायद इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ से इनको ट्राई करें जो कि इनकी भी स्टार्ट्स आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेंगी। ये सली अब देखो यहाँ पर आपको रिस्क कैसे लेना है। अगर रांधवा इस मैच में नहीं खेलेंगे तो आप यहाँ से इनको ट्राई कीजिएगा जो कि इस मैच के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो इस्लाम रिसेंट मैचेस में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था और क्यूरेसी एक एवरेज प्लेयर रहेंगे। उसके बाद अगर क्यूरेसी के अगेंस्ट में चाहूँ तो यहाँ से इनके साथ भी जा सकते, जो कि ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर रहने वाले हैं। हालांकि इस मुझे क्यूरेसी काफ़ी बेहतरीन की स्टार्ट से दिखी है। अदरवाइज़ अगर आप टीम में चेंजेस खुद से करना चाहते हो तो आप सब चेंजेस कर लीजिएगा। जो मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे सेफ चॉइस रहेंगे और आप फाइनल टीम के लिए TELEGRAM CHANNEL पर एक्टिव रहिएगा। तो गाइस हम मिलते हैं इस वीडियोस में किसी नेक्स्ट वीडियो के प्रेडिक्शन के साथ, और आप सब लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL पर लास्ट मिनट तक जरूर से एक्टिव रहिएगा।